Hello Traders, आज कोफोर्ज को हमने ट्रेड किया एंड इसके अंदर जो हमारी पोजीशंस थी हमने बाइंग साइड में अपना ही ट्रेड एग्जीक्यूट किया था और स्टॉप लॉस जो इसके अंदर अपना पुटअप किया था हमने three three seven five point five zero पर ये स्टॉप लॉस हमने अपना पुटअप किया था। TELEGRAM CHANNEL पर भी अपना एंट्री ले लेने के बाद में इस स्टॉक को हमने शेयर कर दिया था कि हम कोफोर्ज को ट्रेड करें और आज अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर हमने एक स्टॉक दिया था अपोलो हॉस्पिटल। अपोलो हॉस्पिटल के अंदर हमने कहा था कि इसमें आपको बाइंग के कन्फर्मेशन लेने और ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। प्राइस देखिए इस फर्स्ट वाली कैंडल में इसने अपना रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट कर दिया था। हमने जो कुछ लेवल्स आपको मार्क करके दिए थे एक्चुअली ये अपोलो हॉस्पिटल के लिए एक रेजिस्टेंस का काम करते हैं। प्राइस देखिए अपसाइड की तरफ गया, नीचे की तरफ आया। यहाँ पर जिसने भी इस एक कैंडल के ब्रेकआउट पर जस्ट ट्रेड मारा और स्टॉप लॉस जो भी लगाया होगा वहाँ सारा का सारा स्टॉप लॉस अपना चला गया। लेकिन हम ऐसा मान करके चलते हैं कि आपने इस एक कैंडल के ब्रेकआउट पर ही अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया है और किसी तरह के कोई कंफर्मेशंस नहीं लिए हैं। हमने TELEGRAM CHANNEL पर भी आप सभी लोगों के साथ शेयर किया था कि इससे ग्रीन कैंडल के नीचे ला करके अपना स्टॉप लॉस रख दीजिए, क्योंकि अगर इसके नीचे प्राइस गया तो बहुत ज़्यादा चांस इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे भी चला जाएगा। तो आप चाहें जहां पर स्टॉप लॉस रख दो वो हिट ही हो जाएगा। तो हमने बोला था आपसे कि यहाँ पर कहीं आप अपना स्टॉप लॉस रख दीजिए ग्यारह बजे की कैंडल के नीचे स्टॉप लॉस गया। देखिए स्टॉप लॉस ले लेने के बाद में स्टॉक पूरे दिन अपसाइड में ही रहा है, हालांकि ओपन डाउन साइड और मॉर्निंग से ही प्राइस अपसाइड में रहा है। हालांकि जो स्टॉप लॉस हम लोगों ने यहाँ पर रखा हुआ था वो स्टॉप लॉस पूरा का पूरा गया और स्टॉप लॉस हिट हो गया। प्राइस अप मूव में ही रहा, बाइंग साइड में ही हम स्टॉक को आज के दिन देख रहे थे। अपोलो हॉस्पिटल को भी हम बाइंग के ही लिए देख रहे थे और कोफोर्ज को भी। तो कोफोर्ज के अंदर लग बाई चांस हमारा स्टॉप लॉस नहीं गया, स्टॉप लॉस सेफ रहा है। हालांकि कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं मिला। यहाँ पर देखिए ये अपना इसको रिफ्रेश कर लेते हैं अपने ट्रेड बुक को। सो पोजीशन यहाँ पर हमारी जो टोटल प्रॉफिट चला है फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड का अराउंड प्रॉफिट चला है। एंड ऑर्डर बुक में जो स्टॉप लॉस हमने लगा रखा है अपना three three seven five point five zero का हमारा स्टॉप लॉस है। टू वन फाइव क्वांटिटीज के साथ हमने कोफोर्ज का ये ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था, पूरी तरह से साइडवेज मार्केट। ओवरऑल ये अपना ट्रेड था। एंड अब बात करते हैं कि कोफोर्ज के अंदर या फिर सबसे पहले जो स्टॉक हमने आप लोगों के साथ शेयर किया था अपोलो हॉस्पिटल को क्या दे करके हमने इसको आपसे कहा था कि आप इसको ट्रेड कीजिए। देखिए प्राइस का ये कुछ एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, सारी मार्किंग्स को डिलीट कर देते हैं, डिलीट कर दिए। अब ये कुछ एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, प्राइस का low side, up side, low side और ये अप साइड। प्राइस ने क्या किया था, ये वाली जो अपनी ब्लैक वाली कैंडल है, इस ब्लैक वाली कैंडल के ऊपर प्राइस ने निकलने की कोशिश की थी कब, ट्वेल्थ ऑफ जुलाई को। ट्वेल्थ ऑफ जुलाई को प्राइस ने volume के साथ ब्रेकआउट ऊपर की तरफ दिया था और प्राइस वापस नीचे की तरफ गिर गया और यहीं कहीं ट्रेड करने लगे इस रेंज के अंदर। आज अपोलो हॉस्पिटल जब हमारी रेंज में है तब हमने इस PriceAction को रीड किया। इसीलिए हमने आपको बोला था कि प्राइस जैसे ही अपना मॉर्निंग का फर्स्ट स्विंग ब्रेक करके अप साइड की तरफ जाता है, इसके अंदर बाइंग एग्जीक्यूट कर लो। हालांकि ये अपना लेवल था डे टाइम फ्रेम का, बट जो यहाँ पर हमारे स्विंग्स लग रहे थे वो कहीं इस वाले पॉइंट्स पर थे। तो इस स्विंग के ब्रेकआउट के बाद में ही हमें ये अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना था। हालांकि यहाँ पर जो भी ट्रेड वगैरह हमारा एग्जीक्यूट हुआ है, स्टॉप लॉस लिया है मार्केट ने और फिर से ये अपसाइड की तरफ। बट ओवरऑल जो एनालिसिस थी हमारी प्राइस की वो ये थी। अब बात करते हैं कोफोर्ज की। कोफोर्ज के अंदर क्यों बाइंग हुआ है, ये भी इसका एक सपोर्ट पॉइंट है। आप देखिए डे टाइम फ्रेम पर कोफोर्ज के अंदर भी आपको एक सपोर्ट मिलेगा। प्राइस अपने इस लेवल पर आ जाने के बाद में सस्टेन कर रहा है, जैसे कि याद है रिलायंस के अंदर हुआ था। रिलायंस को एक बार ओपन कर लेते हैं।
रिलायंस के अंदर अभी थोड़े दिन पहले एक हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था और आप लोगों के साथ भी उसको शेयर किया था, रिलायंस इंडस्ट्रीज़। ये मेरा फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है और डे टाइम फ्रेम ओपन कर लेते हैं। ये देखिए, ये मेरा पॉइंट है कुछ, ये कुछ सपोर्ट पॉइंट्स हैं और ये अपने रेजिस्टेंस पॉइंट्स हैं। प्राइस जब जब हमारा इस लेवल पर आता है नीचे की तरफ गिर रहा है, सपोर्ट पर आता है तो ऊपर की साइड में चला जाता है। हालांकि प्राइस आज कहाँ है, अपने रेजिस्टेंस लेवल पर। अगर कल प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दे दी तो रिलायंस अप साइड में चला जाएगा, और अगर अगर ये प्राइस वापस अपनी रेंज के अंदर आ गया तो देख लीजिएगा कल रिलायंस आपको डाउन मोमेंटम में दिख जाएगा। इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर लीजिए, आप इसको देखिएगा। रिलायंस को कल के लिए ऐड कर लीजिए, सेलिंग के लिए देखेगा। इस एक पॉइंट से, इस एक लेवल से अगर आपको कंफर्मेशन मिलती है तो यहाँ से आप शॉर्ट सेलिंग कीजिएगा। और अब ऊपर जाता है प्राइस, ऊपर जा रहा है तो जाने दीजिए, फिर हमें देखने की जरूरत नहीं है। फिर जो भी होगा हम अपना डे आफ्टर टुमारो अपना सेट, बट कल के लिए, अगर कल के लिए हमको देखना है तो प्राइस के अंदर हम इस लेवल के नीचे शॉर्ट सेलिंग ही देखेंगे। किस लिए हमने ये चार्ट ओपन किया था, क्योंकि प्राइस का अपना एक रेजिस्टेंस लेवल है। यहाँ तक जब प्राइस आ रहा है तो इसके अंदर देखिए downfall, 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 downfall और सपोर्ट से प्राइस हमारा अपसाइड, अपसाइड। अब इसके बाद में कॉफोर्ज है। कॉफोर्ज के अंदर क्या हुआ है कि प्राइस के सपोर्ट पॉइंट्स हैं, ये कुछ सपोर्ट पॉइंट्स हैं जो हमने यहाँ पर अपने आइडेंटिफाई किए थे। प्राइस सेम लेवल से मेरा अप मूव हमको शो कर रहा है पिछले दो या तीन trading सेशन। सेम लेवल पर प्राइस जो हमारा आता है अपने सपोर्ट पॉइंट पर आता है, प्राइस हमारा अपसाइड के मोमेंटम शो करता है यहाँ से। दैट्स वाई आज भी कॉफोर्ज हमको डे टाइम फ्रेम के लेवल पर मिला था। दूसरी चीज़ यहाँ पर देखिए हो क्या रहा है, इस एक ग्रीन कैंडल के थ्रू मार्केट ऊपर डाउनफॉल, अप और डाउन, ठीक है, इसको मार्क करिए। यहाँ पर जितनी भी मार्किंग्स हैं इनको सबको हम कर देते हैं डिलीट और इस ग्रीन वाली कैंडल का लो मार्क कर लेते हैं। यहाँ से प्राइस अप साइड की तरफ गया, लो, अप और फिर से लो, ठीक है। अब प्राइस जब इस एक ग्रीन कैंडल के लो के नीचे आ रहा है तो देखिए क्या हमें इसके अंदर रिजेक्शंस दिख रहे हैं। यहाँ से देखिए क्या प्राइस यहाँ से हमें रिजेक्ट होता हुआ दिख रहा है। और कल के trading सेशन में क्या हुआ था कि मार्केट ने जो ओपनिंग दी थी वो हमारे लेवल के ऊपर इस ग्रीन वाली कैंडल की रेंज के अंदर जाकर के इसने ओपनिंग दी और क्लोजिंग भी कल की वहीं की हो गई। और आज भी जो मार्केट हमारी ओपन हुई है हमारे इस लेवल, इस ग्रीन वाली कैंडल की रेंज के अंदर हुई है, मतलब कि अप साइड की मोमेंटम हमें इसके अंदर शो कर रही थी मार्केट। अब अगर प्राइस को नीचे की दिशा में गिरना है तो उसको क्या करना होगा, अपनी इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे मार्केट जाए और नीचे की तरफ गिर जाए। बट यहाँ पर देखिए फिफ्टींथ ऑफ जुलाई को मार्केट ने एक सपोर्ट लिया और प्रीवियस जब आप यहाँ पर आओगे तो सेम लेवल ही आपको सपोर्ट्स के मिलेंगे। ये कैंडल आप देख रहे हो, ये कुछ स्विंग पॉइंट्स हैं। यहाँ से मार्केट ने क्या किया था, एक स्विंग लगाया, अप साइड की तरफ मार्केट गया और फिर यहाँ से नीचे की तरफ गिर गई। अब देखिए अपने लास्ट सपोर्ट से प्राइस अपने आप को रिजेक्ट कर रही है। ये देख रहे हैं, एक ये सपोर्ट लगा, सपोर्ट के बाद में प्राइस हमारा अप साइड की तरफ, फिर से डाउन साइड का मोमेंटम दिखाया मार्केट ने, अपना ये सपोर्ट ब्रेक किया और फिर से ऊपर की तरफ चली गई। अब मार्केट कहाँ पर सस्टेन कर रही है, अपने सपोर्ट पर। ये देखिए अपने सपोर्ट पर डाउन मोमेंटम। अब यहाँ से जो भी चीज़ें हमको करनी है हम बाइंग के लिए देखेंगे। अगर प्राइस हमारे इस लेवल के नीचे निकलता है तो फिर हम शॉर्ट सेलिंग के लिए देखेंगे। इसलिए क्योंकि आज प्राइस हमारा सपोर्ट पर था, हमने इसके अंदर बाइंग की। फाइव मिनट में देखिए, हालांकि कोई बहुत बड़ा मोमेंटम हमें देखने को नहीं मिला है, दो चार हज़ार रुपये का शायद प्रॉफिट इसके अंदर हमारा चल रहा है।
पोजीशन बुक देखिए फाइव थाउजेंड के अराउंड हमारा प्रॉफिट चल रहा है। एक्सपेक्टेशन ज़्यादा थी कि प्राइस का जो मोमेंटम है वो और भी अच्छा हमको देखने को मिल सकता था, बट नहीं, ऐसा कुछ भी हुआ नहीं और प्राइस के अंदर <laughs> एक साइड में मोमेंटम में हम लोग रुके हुए हैं, फंसे हुए हैं एक तरह से। तो एंट्री कहीं इस एक पॉइंट पर अपनी एंट्री है एंड स्टॉप लॉस के लिए जस्ट हमने अपने स्विंग को स्टॉप लॉस बनाया। ये एरिया हमारा स्टॉप लॉस का बना था। तो ओवरऑल ये अपनी एनालिसिस थी आज की trading सेशन। तो आई होप आज की वीडियो से ज़रूर आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा। एंड अब एक काम करते हैं कि पोजिशंस को स्क्वायर ऑफ कर देते हैं यहाँ से। ये पेंडिंग ऑर्डर पड़ा हुआ है, इसका मतलब कि इस अभी तक हम इसके अंदर अपना ऑर्डर ब्रोकर ने हमको बाहर नहीं निकाला है, तो stop loss order cancel and position book में आ जाते हैं। Three four one three point three zero square off N S C paste. चलिए ऑर्डर लगा दिया है, okay. Cancel order confirm Coforge sale M I, ये क्या ऑर्डर कैंसिल हो गया? कैंसिल्ड, समझ गए। <laughs> ऑर्डर अपना कैंसिल हो चुका है और अब हम यहाँ से चाह कर भी बाहर नहीं निकल सकते क्योंकि जो स्क्वायर ऑफ की टाइमिंग है वो ख़त्म हो चुकी है। सो पोजीशन बुक में ओवरऑल देख सकते हैं अपना जो इस वक्त का प्रॉफिट है फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के अराउंड चल रहा है एंड कोई बड़ा मोमेंटम देखा नहीं। हालांकि जब आप देखोगे निफ्टी को या banknifty को तो आपको बड़ा मोमेंटम दिख जाएगा, बट स्टॉक्स के अंदर उस तरह के मूवमेंट नहीं है। लीजिए हम यहाँ से बाहर हो चुके हैं एंड four thousand three hundred and sixty rupees का प्रॉफिट है अपना। स्क्वायर ऑफ स्क्वायर ऑफ होगी सारी पोजीशंस। एक बार और रिफ्रेश कर लेते हैं, फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड। तो आज के वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं और अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट trading सेशन में, यानी कि कल। कोई भी स्टॉक अगर हमारी वॉच लिस्ट में ऐड होता है और अच्छी कन्विक्शन हमें शो करता है तो उसको आप लोगों के साथ हम ज़रूर शेयर करेंगे। Thank you and we will meet again.